Frustration एकमात्र ऐसा शब्द है जिससे कि 21वीं सदी का हर एक व्यक्ति परेशान है, चाहे वो किसी भी जनरेशन का हो, किसी भी एज का हो, हर एक आदमी अपने फ्रस्ट्रेशन की वजह से परेशान होता है। बेसिकली फ्रस्ट्रेशन एक ऐसी मेंटल कंडीशन होती है जहाँ पे व्यक्ति को अपना दुख सबसे ज़्यादा लगता है, दुनिया के सारे दुख उसको छोटे लगते हैं, यानी कि वो अपने दुख के सामने किसी की भी दुख को नहीं समझता। कई बार लोग फ्रस्ट्रेशन को ओवर टेंशन या ओवर प्रेशर से उसकी समानता कर लेते हैं, उससे उसका साइनोनाइम निकाल लेते हैं, लेकिन यह फ्रस्ट्रेशन जो होता है वो टेंशन या प्रेशर से अलग हटके एक अलग चीज़ है। बेसिकली फ्रस्ट्रेशन में क्या होता है कि जब व्यक्ति कोई एक चीज़ लेके चलता है कि ये हमें काम करना है, कोई एक्ट या कोई गोल लेके चलता है और वो जब नहीं हो पाता है तो उसकी वजह से वो व्यक्ति जिस कंडीशन में पहुंचता है उसको कहते हैं फ्रस्ट्रेशन। अब फ्रस्ट्रेशन के बारे में Indian Contract Act के अंतर्गत भी दिया गया है, जिसको हम कहते हैं doctrine of frustration. Basically doctrine of frustration जो है वो एक इंग्लिश कॉन्ट्रैक्ट है जो कि एक डिवाइस के तौर पे काम करता है उन कॉन्ट्रैक्ट को सेट असाइड करने के लिए, उन कॉन्ट्रैक्ट को एक दरकिनार करने के लिए जो कि किसी इम्पॉसिबिलिटी की वजह से, किसी वजह से इम्पॉसिबल हो गए हैं और जिनको एग्जीक्यूट या एनफोर्सेबल नहीं किया जा सकता, जिनको परफॉर्म नहीं किया जा सकता। Doctrine of Frustration को दिया गया है Indian Contract Act के सेक्शन 56 के अंतर्गत और ये पूरी तरह से ले डाउन करता है एक लैटिन मैक्सिम पे जिसको कहते हैं लेक्स नॉन कॉगिट एड इम्पॉसिबलिया, यानी कि जो लॉ है वो कभी भी किसी को ज़बरदस्ती कंपेल नहीं करता उन एक्ट्स को करने के लिए जो कि इम्पॉसिबल हैं। ऐसा नहीं कि लॉ किसी का गर्दन पकड़ के एकदम बैठ जाए, नहीं ये काम करो ही करो, चाहे इम्पॉसिबल हो चाहे जो हो, करना ही पड़ेगा, नहीं करोगे तो गर्दन तोड़ देंगे। <laughs> ऐसा लॉ नहीं करता। लॉ किसी के साथ, कानून किसी के साथ अन्याय नहीं करता, कुछ मामलों को छोड़कर। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम Doctrine of Frustration के बारे में बात करने वाले हैं। बेसिकली Doctrine of Frustration जो है वो Indian Contract Act में कहीं भी डिफाइन नहीं दिया गया है, मतलब डिफाइन नहीं करे हैं, बस इसको दे दिए तो इसको कोर्ट अपने हिसाब से, केसेस और सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से, फैक्ट्स के हिसाब से इनको वो है इंटरप्रेट करती है। तो अब सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला यक्ष प्रश्न आता है कि कौन से कॉन्ट्रैक्ट को कहा जाएगा कि ये फ्रस्ट्रेशन की अवस्था में पहुंच गए हैं, कौन से कॉन्ट्रैक्ट फ्रस्ट्रेशन से अफेक्टेड हो गए हैं। तो उसके बारे में कुछ चीज़ें बताई गई हैं, कुछ इसके एसेंशियल बताए गए हैं, जो कुछ कंडीशन बताई गई हैं जो कि प्रूव करनी ज़रूरी हैं। जैसे सबसे पहले कंडीशन ये बताई गई है कि सबसे पहले तो दो पार्टीज़ के मध्य में एक कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए जो कि वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। दूसरे पॉइंट के अंतर्गत जब मतलब दूसरे पॉइंट के अंतर्गत वो कॉन्ट्रैक्ट अभी तक परफॉर्म नहीं किया जाना चाहिए, यानी कि अभी अनपरफॉर्म्ड रहना चाहिए, उसको परफॉर्म नहीं किया होना चाहिए।
तीसरे पॉइंट के अंतर्गत जैसे ही उसको परफॉर्म करने के लिए पार्टीज आगे बढ़ती हैं, ये तीसरा पॉइंट है, जैसे ही पार्टीज उसको परफॉर्म करने के लिए आगे बढ़ती हैं, फिर अचानक से उनको धपाक सरप्राइज मिलता है कि अरे यार ये परफॉर्मेंस तो हो ही नहीं सकती, कॉन्ट्रैक्ट में जो, जो एक्ट है, जो पूरा सब्जेक्ट मैटर है वो इम्पॉसिबल हो गया है। फिर वो सरप्राइज हो जाते हैं और इसकी वजह से वो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो फ्रस्ट्रेशन से अफेक्ट हो जाता है। और ये जो, जो चीज़ इसके कॉन्ट्रैक्ट को इम्पॉसिबल बनाएगा, परफॉर्मेंस को इम्पॉसिबल बनाएगा, वो दोनों ही पार्टीज़ के कंट्रोल से बाहर होनी चाहिए, यानी कि अनकंट्रोलेबल होनी चाहिए। यानी कि जब ये सारी कंडीशन, ये जो चार कंडीशन दी गई हैं, ये फुलफिल होंगी, तभी ऐसा माना जाएगा कि कोई कॉन्ट्रैक्ट फ्रस्ट्रेशन की डेफिनेशन में, यानी कि फ्रस्ट्रेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वाली कंडीशन में जाएगा। अब नेक्स्ट आते हैं कि क्या-क्या रीजन है जिसकी वजह से कॉन्ट्रैक्ट जो है वो फ्रस्ट्रेशन की अवस्था में पहुँच जाता है। ठीक है, तो इसका सबसे पहला रीजन है destruction of subject matter. Destruction of subject matter का मतलब है कि सब्जेक्ट मैटर जो है, जो एक तरह से जो, अ, अ, मूल वस्तु है जिसको लेके कॉन्ट्रैक्ट बनाया गया है, वो पूरी तरह से नष्ट भ्रष्ट हो गया है, इसको कहते हैं डिस्ट्रक्शन। तो अगर कोई, अ, सब्जेक्ट मैटर ही भाई नष्ट हो गया, खर्ची हो गया, है ही नहीं एग्जिस्टेंस में, तो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं किया जा सकता। और जब कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं किया जाता, पार्टी चली जाती है फ्रस्ट्रेशन में, और पार्टी के फ्रस्ट्रेशन में जाने की वजह से कॉन्ट्रैक्ट भी फ्रस्ट्रेशन में चला जाता है। अब इसको आप समझते हैं केस लॉ के माध्यम से। केस को कहते हैं टाइलर वर्सेस कोल्डवेल का केस। तो इसमें एक टाइलर महोदय थे, टे-, टेलर महोदय, तो ये काफ़ी चौकस आदमी थे, मतलब ये गाना गाते थे, जब आलाप लेते थे, अंतरा वगैरह लगाते थे, तो आदमी दूसरी दुनिया में पहुँच जाता था, इतना अच्छा गाते थे। तो इन्होंने एक अन्य व्यक्ति से एक एग्रीमेंट किया कि उन्होंने कहा कि यार हमारी जगह, हमारे एक इवेंट में आपको गाना गाना है। इन्होंने कहा ठीक है हम गा देंगे, हमको पैसा वैसा दे देना। इनसे बात हो गई और इनको बता दिया गया कि फला हॉल में, फला ऑडी में आपको आना है गाना गाने इतनी तारीख को। टेलर महोदय एकदम तैयार होके, नहा धो के, सेंट वेंट लगा के, गर्म पानी पी के पहुँचे गाना गाने। और जब ये पहुँचे हॉल पे, पता चला वो जो हॉल जहाँ पे इवेंट होना था वो, वो लंका दहन उसकी हो रखी थी, वो धूं धूं करके जल रहा था। ये भैया हो गए शोकाकुल, ये एकदम चिंता में पहुँच गया, अरे यार ये क्या हुआ, आप क्या करेंगे, कैसे करेंगे। ठंडी का महीना था, उन्होंने कहा कोई और ऑप्शन तो है नहीं, हमारे हाथ में तो ये चीज़ है नहीं, ये तो, अ, इम्पॉसिबल चीज़ थी, ये, अ, मतलब इनएविटेबल, अवश्यंभावी थी, और प्लस इसके बारे में अंदाज़ा भी नहीं था अपने को। और इस वजह से इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा चलो जाने देते हैं, सब भगवान की मर्जी है। आ, आग जल रहा था, इन्होंने हाथ सेंक लिया वहाँ पे और वापस चले आए। तो क्योंकि वहाँ पे जो सब्जेक्ट मैटर था, जिस हॉल में गाना गाना था वो <laughs> डिस्ट्रॉय हो गया था, तो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो इम्पॉसिबल हो गया और इसकी वजह से फ्रस्ट्रेशन की कंडीशन में चला गया। दूसरा पॉइंट है चेंज ऑफ सर्कमस्टेंसेस, यानी परिवर्त, परिस्थितियों में परिवर्तन। परिस्थितियों में परिवर्तन का मतलब ये हुआ कि अभी कुछ और परिस्थितियाँ हैं, अभी सब कुछ अच्छा अच्छा चल रहा है, कल को उसके उलट हो जाए, कल को कुछ गलत हो जाए, एकदम गड़बड़ हो जाए। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर एक हैं गांव में घोड़ी का डांस होता है, मतलब जो घोड़ा घोड़ी होते हैं उनको नचाते हैं, तो लोग उसको बड़े इंटरेस्ट से देखने आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए चिंटू और मिंटू गांव के रहने वाले हैं और चिंटू काफ़ी पैसे वाले हैं गांव में, इनका ज़मींदार है, काफ़ी कुछ पैसा इनके पास। तो उन्होंने मिंटू से कहा कि यार एक काम करना, संडे को तुम घोड़ी बुलाओ, तुम नचवाओ घोड़ी और हम उस पर पैसे उड़ाएंगे, हमारे पास बहुत पैसे हैं, घोड़ी जितना अच्छा नाचेगी उसके ऊपर उतना डबल पैसे उड़ाएंगे। संडे को बात थी और मिंटू घोड़ी बुला लिए, घोड़ी वहाँ नाचने के लिए आ गई। जब संडे को पता चला सैटरडे को ही, सैटरडे की रात में ही डकैत आए और चिंटू के घर से एक एक पाई बटोर ले गए, इनको कंगला कर गए, इनको एकदम रंक बना के भिखारी भिखमंगा। अब इनके पास जब पैसा बचा ही नहीं है, वो जो इनकी सुख वाली कंडीशन थी वो दुख में परिवर्तित हो गई। जो सुख वाला सरकमस्टेंस जो अच्छा अच्छा था वो परिस्थितियाँ दुख में परिवर्तित हो गई, जिसकी वजह से ये पैसे लुटाने में असमर्थ हो गए। भाई दोनों पार्टीज फ्रस्ट्रेटेड हुई, कॉन्ट्रैक्ट भी फ्रस्ट्रेटेड हुआ, गया भैंस पानी में, बात खत्म। Third point is non occurrence of a contemplated event, यानी कि कोई एक ऐसा इवेंट है जिस पे वो कॉन्ट्रैक्ट, जिस पे वो एग्रीमेंट बेस है, जिस पे वो ले डाउन करता है, और वही अगर नहीं हुआ, वो अब उसका भाई वो अकरेंस ही नहीं हुआ, तो फिर, तो फिर से ये चीज़ भाई फ्रस्ट्रेशन में प्रभावित हो जाएगी, फ्रस्ट्रेशन में चली जाएगी ये कॉन्ट्रैक्ट। जैसे कि मान लीजिए बब्बू और डब्बू, ठीक है, बब्बू और डब्बू ये मतलब एक ये गाना वाना बनाते हैं, ये प्रोडक्शन हाउस से रिलेटेड हैं। तो बब्बू ने डब्बू से कहा कि ऐसा है मेरा भाई, हमको बनाना है गाना, हमको एक सॉन्ग शूट करना है, हम मॉडल्स बुला रहे हैं, लड़कियां आएंगी, कार वार बुला रहे हैं, अच्छा खासा पैसा खर्चा कर रहे हैं। तो अ, अगले अ, जैसे मान लीजिए मंडे को उन्होंने तय किया कि यार मंडे को न्यूज़ में आया है कि मंडे को बारिश होगी, तो मंडे को होगी बारिश, बारिश में ही बढ़िया लड़कियां बुला के और कार वार लगा के टिप टिप बरसा पानी शूट करते हैं। बात हो गई बब्बू और डब्बू के बीच में। मंडे को ये पहुँचे ऑन स्पॉट खुले मैदान में गाना शूट करने, बारिश हुई नहीं, कड़क धूप अलग से पड़ गई। ये मंडे से ट्यूसडे तक इंतज़ार किया लेकिन बारिश नहीं हुई। इनका पूरा कॉन्ट्रैक्ट बेस करता था, इनका पूरा कॉन्ट्रैक्ट एक हिसाब से निर्धारित था, वो निर्भर करता था बारिश पे, और जब बारिश हुई ही नहीं तो भाई कॉन्ट्रैक्ट भी यहाँ पे ख़त्म हो गया, ये वॉइड हो गया, ये एग्रीमेंट ही वॉइड हो गया, जिसकी वजह से ये फ्रस्ट्रेशन वाली कंडीशन में चला गया, यानी कि non occurrence of a contemplated event हो गया। Fourth point is government द एडमिनिस्ट्रेटिव और लेजिस्लेटिव इंटेंशन, यानी कि कभी-कभी ऐसा होता है ना कि गवर्नमेंट या पार्लियामेंट या जो संसद या राज्यसभा, ये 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 ऐसे होते हैं कि ये कोई ऐसा विधेयक, ऐसा कोई बिल, ऐसा कोई ऑर्डिनेंस, ऐसा कोई लॉ पास कर दिया जिसकी वजह से जो चीज़ एग्रीमेंट में करने को, जो काम करना था, जो परफॉर्मेंस करनी थी, वो इम्पॉसिबल हो गया। ठीक, इसको ऐसे समझते हैं, फिर से बब्बू डब्बू को लाते हैं। बब्बू और डब्बू, बब्बू बहुत बड़े टिकटॉक स्टार थे, ठीक है, मतलब एकदम अच्छा खासा इनकी फॉलोइंग पंद्रह बीस हज़ार थी और ये पर डे का अच्छा खासा पैसा कमाते थे। डब्बू एक बिजनेसमैन थे, डब्बू को करना था अपना एक प्रोडक्ट का प्रचार। तो बब्बू ने यहाँ पर फिर से बब्बू को ले आते हैं। तो बब्बू से डब्बू ने कहा कि ऐसा है, सॉरी, तुम हमारे लिए टिकटॉक पे रील बनाओगे, पर डे पाँच रील बनाओगे एक हफ्ते तक, ठीक है, और हम तुमको इसके बदले में दस हज़ार रुपये देंगे। बब्बू ने कहा ठीक है, हमको तो पैसा चाहिए, हम बना देंगे, पाँच क्या तुम दस रील बनवा लो, तुम हमको मुजरा करवा लो, हम तैयार हैं, पैसे तो हम कर देंगे टिकटॉक पे, हम वही तो करते हैं। जिस दिन से टिकटॉक, जिस अगले दिन से इनको टिकटॉक पे पाँच रील बना बना के डालने थे, उसी शाम को ऐसा हुआ कि एलविश यादव और कैरी भैया का हो गया झगड़ा टिकटॉकियों से। और उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने अपने पावर पौवा और एकदम शक्तियों का इस्तेमाल करके अगले दिन ही कह के मोदी से टिकटॉक करा दिया बैन। अब जब टिकटॉक ही बैन हो गया, एग्जिस्टेंस में ही नहीं रह गया, लॉ के द्वारा उसको बैन कर दिया गया, तो बब्बू और डब्बू का परफॉर्मेंस भी, वो जो कॉन्ट्रैक्ट था वो भी गया पानी में। तो यहाँ पे एक गवर्नमेंट के एक्ट की वजह से, एक, एक लॉ की वजह से ऐसा हुआ कि ये जो एग्रीमेंट था ये इम्पॉसिबल हो गया और इसकी वजह से ये भी गया पानी में, ठीक है, ये भी फ्रस्ट्रेशन वाली कंडीशन में चला गया। फिफ्थ पॉइंट इज डेथ और इनकैपेसिटी ऑफ अ पार्टी। अब डेथ और इनकैपेसिटी ऑफ पार्टी में ये होता है कि मान लीजिए कोई पार्टी ऐसी है जिन, जिन्हें परफॉर्म करना है, जो प्रॉमिसर हैं, प्रॉमिसर की पर्सनल स्किल पे डिपेंड करता है वो कॉन्ट्रैक्ट, वो एग्रीमेंट पर्सनल स्किल पे, जैसे कोई डांस अच्छा करता है, कोई गाना अच्छा गाता है, कोई पेंटिंग अच्छा करता है, को, को, कोई कुछ भी अच्छा करता है, कोई खाना अच्छा बनाता है, तो यहाँ पे प्रॉमिसर की पर्सनल स्किल्स पे अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट डिपेंड करता है और पता चले कि प्रॉमिसर की डेथ हो गई कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करने के पहले ही, तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा, मामला ख़त्म। अरे ऐसे ही मान लीजिए प्रॉमिसर अगर किसी अन्य वजह से इनकेपेबल हो गया, जैसे मान लीजिए कि अगर कोई प्रॉमिसर ऐसा है कि वो खाना अच्छा बनाता है, शेफ बहुत चौकस है, और उसकी प्रॉमिसर की और प्रॉमिसी की हुई एक एग्रीमेंट हुआ खाना बनाने को लेके। शाम को प्रॉमिसर भैया बाइक से जा रहे थे और बगल से एक भैंस तेज़ से दौड़ते हुए आई, इनको मारी धक्का, ये जाके पेड़ में लड़े और ऐसा हाथ पे चोट लगा कि मतलब हाथ टूट ही गया, काम करने के नाकाबिल हो गया कि हाथ उठ ही नहीं सकता था। तो जब हाथ उठ ही नहीं सकता तो खाना बन ही नहीं सकता था, यानी कि ये प्रॉमिसर की इनकैपेसिटी हो गई कि वो खाना बना नहीं सकते और इसकी वजह से कॉन्ट्रैक्ट फिर से वॉइड हो जाएगा, इम्पॉसिबल होने की वजह से वॉइड हो जाएगा, तो फ्रस्ट्रेशन की कंडीशन में चला जाएगा। जैसे कि रॉबिन्सन वर्सेस डेविडसन के केस में हुआ था, यहाँ पे जो प्लेंटिफ थे उन्होंने हायर किया था डिफेंडेंट को जो कि बहुत अच्छा पियानो बजाते थे, और जब ये पियानो बजाने वाले थे, जिस दिन को परफॉर्म करने वाले थे उसी दिन ये बीमार हो गए। उनके बीमार होने की वजह से वो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं हो पाया, इनकैपेसिटी आ गई और इसकी वजह से कॉन्ट्रैक्ट फ्रस्ट्रेशन वाला हो गया, फ्रस्ट्रेट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट बर्बाद हो गया। और सबसे लास्ट पॉइंट है इंटरवेंशन ऑफ वॉर, यानी कि अगर युद्ध आ गई तो भाई कौन क्या ही कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म करेगा। अगर मान लीजिए किसी कंट्री से, जैसे हम्म, आपको बताएं, जैसे चाइना से हमारे यहाँ बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्ट, अभी बहुत कम आते हैं, पहले बहुत ज़्यादा आते थे। तो मान लीजिए चाइना से एक ट्रेडर हैं मिस्टर ए, इन्होंने भारत में एक बंदे हैं भैया जी बी, उनसे किया कॉन्ट्रैक्ट कि हम आपको दिवाली पे ढेर सारे पटाखे भेजेंगे, और बी ने कहा ठीक है हम आपको पैसा अदा करेंगे। और दिवाली के पहले ही चाइना से और भारत के बीच में तनातनी हो गई, युद्ध टाइप की सिचुएशन हो गई। तो ये जो कॉन्ट्रैक्ट चाइना के ए और इंडिया के बी के बीच में था ये वहीं पे ख़त्म हो गया, क्योंकि वॉर शुरू हो गया, युद्ध शुरू हो गया। और एक पुरानी संस्कृत सूक्ति है ना कि आपत्तिकाले मर्यादा नास्ते, आपत्तिकाल आ गया, इमरजेंसी का प्रोविज़न आ गया, सारे मर्यादा, सारे वो एग्रीमेंट, सारे कॉन्ट्रैक्ट गए पानी में, <laughs> ख़त्म बात, ठीक। तो ये हो गया, इतने रीज़न हो गए कि क्यों एक कॉन्ट्रैक्ट फ्रस्ट्रेशन में चला जाता है या फ्रस्ट्रेशन से इफेक्ट हो जाता है। अब आते हैं कि इसका कॉन्सेक्वेंस क्या होगा, फ्रस्ट्रेशन का कॉन्सेक्वेंस क्या-क्या हो सकता है। सबसे पहली चीज़, कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा। दूसरी चीज़, जो भी पार्टीज़ हैं दोनों के राइट्स चले जाएंगे, कोई राइट नहीं ले जाएगा, क्योंकि जब कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो गया तो ना इनको राइट मिलेगा ना उनको राइट मिलेगा, क्योंकि अगर किसी भी पार्टी को राइट मिलेगा तो ये दूसरे पार्टी के साथ इनजस्टिस हो जाएगा, अन्याय हो जाएगा, कानून अन्याय नहीं होने दे सकता। Third thing is discharge from obligation, यानी कि पार्टीज़ को जो जो ऑब्लिगेशन करने थे, जो जो उनकी लाइबिलिटीज़ थी, जो जो उनके कर्तव्य थे, ख़त्म हो गया, वो डिस्चार्ज हो गए उससे, अब उनको वो काम नहीं करना। और सबसे लास्ट है duty to repay the advance, यानी कि अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट ऐसा हुआ है जिसमें से पहले से ही एडवांस किसी पार्टी ने ले लिया है और कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो गया, इम्पॉसिबल हो गया, तो इसकी वजह से जो एडवांस उन्होंने लिया है वो इनको वापस करना पड़ जाएगा। तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ये सारी ही चीज़ें Doctrine of Frustration अच्छे से समझ में आया होगा। बाकी के लॉ से related videos, points, topic, judgments, amendments के लिए हमारे साथ बने रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। अगर कोई चीज़ पसंद आ रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर कुछ फंस रहा है, समझ नहीं आ रहा है तो कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। धन्यवाद।